kanpur में हुए पुलिस एनकाउंटर ने देश में सबको हिला के रख दिया है। ये अभी तक का सबसे बड़ा पुलिस एनकाउंटर निकल के सामने आया है। बदमाशों के साथ मिलकर अपराधी विकास दुबे ने गोलीबारी की, जिसमें आठ पुलिसकर्मी शहीद हो गए। विकास दुबे एक बड़ा historysheeter अपराधी रह चुका है। वे ऐसे कई बड़े अपराधों को अंजाम दे चुका है। देर रात में kanpur में विकास दुबे ने अपनी गैंग के साथ हुई मुठभेड़ में पुलिस के एक उपाधीक्षक के साथ यूपी पुलिस के आठ जवान शहीद हो गए। दो और तीन जुलाई की आधी रात को चौबेपुर पुलिस थाने में आने वाले दिकरू गांव के पुलिस दल विकास दुबे को गिरफ्तार करने जा रहा था। इसी के दौरान विकास दुबे की गैंग ने पुलिस पर ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी और पुलिसकर्मियों को बचने तक का मौका नहीं दिया गया। इस वारदात में ए के सैंतालीस जैसे हथियारों का इस्तेमाल किया गया। विकास दुबे का घर जिस गांव में है, उसके घर में बिना उसकी इजाज़त के कोई नहीं आ सकता। vikas dubey historysheeter अपराधी रह चुका है। उसके खिलाफ यूपी में अपहरण, जबरन वसूली, हत्या और फिरौती जैसे लगभग साठ से अधिक मामले दर्ज हैं। उसका खौफ ऐसा है कि नेता उसका नाम लेने से डरते हैं। विकास दुबे की दबंगई का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि उसने दो हज़ार एक में थाने में घुसकर तत्कालीन दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री संतोष शुक्ला की गोली मारकर हत्या कर दी थी। इस चर्चा पर पूरे देश में बात हुई थी, लेकिन उसका कोई कुछ नहीं कर पाया था। उसका खौफ ऐसा था कि किसी पुलिसकर्मी ने उसके खिलाफ बयान नहीं दिया था और उसको बरी कर दिया गया था। शिवली थाने में स्थित सन दो हज़ार में ताराचंद्र इंटर कॉलेज के सहायक प्रबंधक सिद्धेश्वर पांडे की हत्या का आरोप लगा है। दो हज़ार चौदह में केवल व्यवसायी दिनेश दुबे की हत्या का आरोप भी लगा हुआ है। इतना ही नहीं, जेल में उसने रामबाबू यादव की हत्या भी रची थी। उसने ऐसी कई हत्याओं को अंजाम दिया है। विकास दुबे ने दो हज़ार अठारह में अपने चचेरे भाई अनुराग पर जानलेवा हमला करवाया था। विकास जेल में रहकर शिवराजपुर नगर पंचायत का चुनाव जीत चुका है। कहा जाता है कि मायावती सरकार के दौरान विकास ने काफ़ी अवैध जमीनें खरीदी थीं। साथ ही वह स्कूल और एक लॉ कॉलेज का मालिक भी है। विकास दुबे को पकड़ने के लिए इस घटना के बाद गांव को चारों तरफ से घेर लिया गया है। इस इलाके में अब ड्रोन से निगरानी की जा रही है। इस मामले में एक दरोगा समेत कई पुलिसकर्मियों को गोली भी लगी है। हालत गंभीर होने के कारण सभी को रीजेंसी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। कई पुलिसकर्मी मौका वारदात से गायब बताए जा रहे हैं। वहीं यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने इस घटना में मारे गए पुलिसकर्मियों के प्रति शोक व्यक्त किया है और उनके परिजनों से संवेदनाएं भी व्यक्त की हैं। अब इस पर सीएम योगी ने अपराधियों पर कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दे दिया है। अब देखना ये है विकास दुबे कब पुलिस की गिरफ्त में आएगा और दुबे पर क्या कार्रवाई की जाएगी।